तो क्या आप भी उनमें से हैं जो कि कुछ भी लेने से पहले सेल का वेट ज़रूर से करते हैं? सो, वो टाइम अब आ गया है जहाँ पर आपको सभी ब्रांड्स पे 50 परसेंट तक का ऑफ मिलेगा, यानी कि कोई अगर पाँच सौ रुपये की चीज़ है तो आपको ढाई सौ रुपये में भी मिल सकती है। तो देर किस बात की, अभी मज़ा आएगा ना यार।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
तो चलिए शुरू करते हैं।
तो चलिए शुरू करते हैं।
तो चलिए सच में शुरू करते हैं उन प्रोडक्ट्स के बारे में जानना जो कि आपको इस nykaa hot pink sale में ज़रूर से लेने चाहिए, जो कि आपके पास प्रोडक्ट ज़रूर से होने चाहिए। और मैंने क्या क्या बाई किया है, कौन सा मैंने स्टॉक अप किया है, वो भी आपके साथ मैं शेयर करूँगी रिकमेंडेशंस में। अब देखो, कलर करेक्शन के बारे में तो आप जानती हो, लेकिन ऑरेंज करेक्टर आपको बिल्कुल से नहीं लेना है।
कोई सेंस है इस बात की?
हाँ हाँ यार, सेंस है इस बात का। मैं इसलिए बोल रही हूँ कि क्यों नहीं लेना है। अगर आप ऑरेंज करेक्टर लगाते हो ना, मैं भी यही गलती करती थी पहले कि ऑरेंज करेक्टर लगा लिया, उसके बाद फाउंडेशन लगाया तो ऑरेंज टोन है ना वो स्किन के ऊपर दिखता है बहुत ज़्यादा। तो उसकी जगह पर मैंने जो यहाँ पर यूज़ करना स्टार्ट किया है करेक्टर, वो है यहाँ पर एल ए गर्ल का पीच करेक्टर, this one बहुत अमेजिंग वर्क करता है। अगर आपको पिगमेंटेशन का प्रॉब्लम है तो आपको कलर करेक्ट तो ज़रूर से करना होता है। जो भी आपके डार्क स्पॉट्स हैं और जो भी डार्क सर्कल हैं वो सारे ही हट जाते हैं। तो ये जो ये जो है ना वो ज़्यादा पॉपअप भी नहीं होता है बाहर। अभी मैंने यही लगाया हुआ है और मे, मेरा makeup जो है वो देख सकते हो आप कितना ज़्यादा फ्लॉलेस लग रहा है। बिल्कुल भी ऐसा नहीं लग रहा है कि makeup के अंदर कुछ आपने ऑरेंज स्टोन का लगाया हुआ है। तो ये आपको ज़रूर से बाय करना चाहिए, जो कि है एल ए गर्ल प्रो का, वो भी ओरिजिनल वाला, ठीक है, पीच करेक्टर, ओके ना। अब कलर करेक्ट की बात कर लिए तो फाउंडेशन की भी बात कर लेते हैं कि कौन सा बेस्ट रहता है अफोर्डेबल रेंज में, जो कि आपका बढ़िया भी चले और जो आपकी फिनिशिंग है ना वो भी कुछ इस तरीके से दे, जो कि मैंने अभी makeup किया हुआ flawless finishing glowy dewy look, ठीक है। तो उसके लिए आप कौन सा फाउंडेशन बाय कर सकते हो। आजकल मार्केट में तो इतने सारे फाउंडेशन आ गए हैं कि हम तो कंफ्यूज आ ही जाते हैं कि कौन सा लेना चाहिए और कौन सा नहीं, राइट। तो यार कंफ्यूज नहीं होना है, जस्ट आपको ये वाला फाउंडेशन बाय करना है जो कि है नायका का खुद का फाउंडेशन। मेरा जो इसमें शेड है वो है बीज। इतना प्यारा फाउंडेशन है। ये जो मैंने बेस अभी क्रिएट किया है ना वो इसी फाउंडेशन से किया है। लाइक आप देख सकते हो बहुत ज़्यादा ग्लोई एंड डूई लुक आया है इस फाउंडेशन को यूज़ करने के बाद। काफ़ी बजट फ्रेंडली भी है और काफ़ी अमेजिंग वर्क भी करता है। अगर आपने अच्छे सेटिंग स्प्रे में कभी इन्वेस्ट नहीं किया ना तो यार सारा makeup आप कितने भी हाई एंड ब्रांड का लगा लो तो बेकार है। सेटिंग स्प्रे जब तक आप नहीं यूज़ करोगे तो वो ट्रांसफ़र होता रहेगा या फिर लॉन्ग लास्टिंग नहीं रहेगा, पसीने में बह जाएगा या फिर बारिश में बह जाएगा। तो ऐसी गलती बिल्कुल नहीं करनी है आपको। देखिए अगर <laughs> आपको सेटिंग स्प्रे लेना है एकदम बढ़िया क्वालिटी का जो कि असल में रिजल्ट दिखाए, ऐसा नहीं कि सिर्फ बोलने पे रिजल्ट दिखाए, लाइक उसमें लिखा हो कि ऐसे रिजल्ट देगा, बट आपको वो लेना है जो कि आपको रियल में रिजल्ट दे इन रियल। तो यहाँ पर जो आप ले सकते हो आँख बंद करके सेटिंग स्प्रे, जो कि मैंने भी लिया है, थोड़ा सा लाइक बजट 500 से ऊपर जाएगा, बट यहाँ पर जो ये है वर्थ it है, वो है यहाँ पर ये नेक्स्ट का डूई सेटिंग स्प्रे, वो मैंने अभी यूज़ किया हुआ है इस makeup लुक को रेडी करने में, लाइक रेडी खुद रेडी होने में। तो आप देख सकते हो कितना डूई लुक लग रहा है। मैं इसको अगर लगाऊं भी ना काफ़ी बढ़िया और ज़्यादा शाइन दे देता है ये लाइक this बहुत ही प्यारी शाइन देता है आपके makeup में तो ये आपको ज़रूर से लेना चाहिए। मैंने डुई वाला लिया है, आप मैट वाला भी ले सकते हो अगर आपकी ऑयली स्किन है ज़्यादा और आप मैट लुक प्रेफर करते हो तो वो वाला भी ले सकते हो। सारे जो प्रोडक्ट्स के लिंक है ना वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और जो भी मैं प्रोडक्ट बता रही हूँ ना, आप उनको आँख बंद करके ले लो यार। मतलब मैं ऐसे हाई एंड प्रोडक्ट नहीं बता रही हूँ आपको, वही बता रही हूँ जो मैंने एक्चुअल में यूज़ किए हैं और जो मैं स्टॉकअप भी करती रहती हूँ, वही सारे आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ, लाइक मेरा एक्सपीरियंस। अब हम डुई ग्लोई makeup की बात करें तो हम हाइलाइटर को कैसे भूल सकते हैं। तो आपको Nykaa Hot Pink Sale में ये तो स्टॉकअप ज़रूर से करना चाहिए, जो कि मेरे पर्सनल फेवरेट हाइलाइटर है। फर्स्ट वन है यहाँ पर ये मेबेलिन का मास्टर क्रोम हाइलाइटर। इसके बारे में मैंने बहुत सुना था, जब इसको ले आना तो सच में मुझे बिल्कुल रिग्रेट नहीं हुआ, इतना ज़्यादा बढ़िया वर्क करता है ये। आप इसको लगा के जाओगे, डे में लगा लो, लाइक नाइट टाइम पर लगा लो, कैसा भी makeup लुक कर रहे हो तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया वर्क करता है। मुझे तो पर्सनली ये काफ़ी पसंद है, कुछ इस तरीके के देता है, ऐसे चंकी पार्टिकल्स भी नहीं है इसमें, तो मुझे अच्छा लगता है। इसका जो शेड है आपको जो लेना है वो आप सिर्फ यही वाला शेड लेना, रोज़ गोल्ड मोल्टन। जो इसमें दूसरा वाला आता है ना वो इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है, तो ये रोज़ गोल्ड वाला काफ़ी ज़्यादा अच्छी फिनिशिंग देता है। नेक्स्ट वन अगेन हाईलाइटर, जो कि है वेट एंड वाइल्ड का हाईलाइटर। इसमें जो मेरा शेड है वो है ब्लॉसम ग्लो। ये इतना प्यारा हाईलाइटर है, इसको आप लगाओगे ना तो आपकी फ़ोटोज़ भी बड़ी प्यारी आती है, ऐसा लगता है कि नेचुरल ग्लो है। तो यहाँ पर ये कुछ इस तरीके का है, लाइक देखो कितनी लाइक डिफरेंस है ना इसमें। आप दोनों में से कोई सा भी ले सकते हो, लाइक ओकेजन के हिसाब से हिसाब हिसाब से ही लगाना होता है। अगर आपको ज़्यादा थोड़ा सा ऐसे चमकाने वाला लुक चाहिए ना तो आप ये वाला ले लो, अगर नॉर्मल सेटल लुक चाहिए तो आप ये वाला ले लो। अगर इससे भी ज़्यादा आपको नेचुरल लुक चाहिए, जो कि अभी मेरा हाईलाइटर है बहुत नेचुरल लग रहा होगा, आपको लग रहा होगा कि अंदर से ग्लो कर रहा है मेरा फेस, तो यहाँ पर जो मैंने अभी रिसेंटली जो यूज़ किया हुआ है इसके अंदर लाइक ऊपर से जो मैंने लगाया है वो मैंने ये लगाया है वेट एंड वाइल्ड का हाईलाइटर। Then अंदर जो मैंने लगाया है वो है यहाँ पर स्विस ब्यूटी का लिक्विड हाईलाइटर। यार इसकी जितनी तारीफ़ करूँ ना उतनी कम है, इतना अमेजिंग है ना यार, ये बहुत ज़्यादा अमेजिंग है। इसको आप अगर एक बार ले लोगे ना तो कभी रिग्रेट नहीं करोगे। यहाँ पर जो मेरा शेड है वो मैं बता देती हूँ, वो है लाइट पिंक, और मैं यहाँ पर दिखाती हूँ इसका लाइक this. इसको जस्ट अभी तो मैंने बहुत ज़्यादा ले लिया, इसको तो मैं पता नहीं तीन चार बार लगाऊंगी, ठीक है। इसको जस्ट एक पॉइंट लेके ना ऐसे लगाना होता है, लाइक बहुत प्यारा ग्लो देता है। देखो ये वाली क्वांटिटी मैंने वेस्ट कर दी है। <laughs> तो यहाँ पर मैंने जो अभी लगाया हुआ है वो यही लगाया हुआ है जो बिल्कुल एकदम बढ़िया सा ग्लो कर रहा है मेरा फेस, और ये आपको ज़रूर से लेना चाहिए। मैंने नीचे जो लगाया है वो ये लगाया है, इसके ऊपर से मैंने ये वेट एंड वाइल्ड वाला लगाया। तो आपका जो makeup लुक है वो बहुत ज़्यादा डूई ग्लोई इस तरीके का लगेगा और लगेगा कि नेचुरल ग्लो है। तो आजकल लिप एंड चीक टिंट का ना काफ़ी ज़्यादा क्रेज़ है, तो अगर आप चाहते हो lip and cheek tint best लेना, वो भी अफोर्डेबल रेंज में, जो कि आपका तीन सौ या फाइव हंड्रेड के अंडर अंडर आ जाए, ढाई सौ तीन सौ का, तो आप ले सकते हो ये वाला अर्थ रिदम का लिप एंड चीक टिंट। इतना बढ़िया वर्क करता है, लाइक आंख बंद करके ले लो जो भी प्रोडक्ट है, मैं खुद पर्सनली यूज़ करती हूँ और अभी भी मैंने यही लगाया हुआ है। हल्का सा ग्लो आपको नज़र आ रहा होगा, नेचुरल मुझे पसंद है, ज़्यादा ब्लश मुझे पसंद नहीं है, लेकिन अगर आपको ज़्यादा ब्लश पसंद है तो भी आप ये ले सकते हो और इसको आप बिल्डअप कर सकते हो। कुछ इस तरीके की कंसिस्टेंसी है इसकी। और मेरा जो शेड है इसमें वो है मरमेड। मुझे ये काफ़ी ज़्यादा प्यारा लगता है क्योंकि बहुत नेचुरल फिनिश देता है, तो आपको ये तो ज़रूर से लेना चाहिए। अब सेटिंग स्प्रे से फेस सेट करना तो ज़रूरी है ही, लेकिन एक और चीज़ बहुत ज़रूरी है और बहुत मैटर करती है, वो है ट्रांसलूसेंट पाउडर या फिर बनाना पाउडर या कुछ भी कह लो आप। तो आपको ये nykaa hot pink sale में ना आपको ज़रूर से स्टॉकअप करना चाहिए, वो है के ब्यूटी का ये पाउडर। मतलब मैंने खुद इसको ले लिया है दोबारा से, और यहाँ पर ना इसका मेरा जो बचा है वो सिर्फ इतना बचा है left over quantity. I hope आप लोगों को दिख रहा होगा कुछ इतना बचा है, लाइक हाफ। इसको मैं बहुत ज़्यादा यूज़ करती हूँ और लाइक जब से मैंने इसको यूज़ किया ना इसी को यूज़ करती हूँ और कोई मैं यूज़ ही नहीं करती हूँ। तो आपको ये के ब्यूटी के प्रोडक्ट ज़रूर से ट्राई करने चाहिए। इनके कंसीलर भी बहुत अच्छे हैं और इनके फाउंडेशन भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। अगर आपको डूई लुक चाहिए तो आप इनको आपको ना इनका फाउंडेशन भी ट्राई करना चाहिए, उस पर भी काफ़ी अच्छा डिस्काउंट आ रखा है यार, लाइक थर्टी परसेंट तक तो आ ही रखा है, तो वो वाला आपको ज़रूर से चेक करना चाहिए। और यहाँ पर ये वाला जो फाउंडेशन क्या ट्रांसलूसेंट पाउडर है ये आपको ज़रूर से लेना चाहिए। अब जितना ज़रूरी है makeup अप्लाई करना उतना ज़रूरी है स्किन केयर का भी ध्यान रखना, राइट। तो यहाँ पर मैं अभी स्किन केयर पूरा नहीं शेयर करने वाली हूँ कि आपको nykaa hot pink sale में क्या लेना चाहिए। तो यहाँ पर मैं जो पर्सनल फेवरेट है मेरी वो है ये लैक्मे की टिंटेड सनस्क्रीन। इसको मैंने दोबारा से लिया है, देख रहे हो आप बिल्कुल नया नया लग रहा है। एक और मेरी ड्रॉर में पड़ी हुई है, वो मैं उसको यूज़ करती हूँ और बहुत एकदम उसकी जान ही निकाल दी मैंने यूज़ करते करते, लाइक प्रोडक्ट पूरा ख़त्म करना चाहिए, ऐसे नहीं फेंकना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो है मैंने स्टॉकअप कर ली है, ये है टिंटेड सनस्क्रीन लैक्मे की sun expert, like S P F fifty है, ट्रिपल प्लस है, तो इससे ज़्यादा तो क्या ही चाहिए, काफ़ी अच्छा प्रोटेक्शन दे देती है। और जब हमारी स्किन अच्छी होगी तभी तो हमारा makeup भी फ्लॉलेस दिखेगा, कुछ ऐसा, राइट right? आपको ये makeup लुक कैसा लग रहा है वो मुझे ज़रूर बताना कमेंट करके। और हाँ, ये जो पूरी वीडियो है ना वो नॉन स्पॉन्सर्ड ही थी, मुझे नायका ने कुछ पे नहीं किया है इसको आपको बताने के लिए। सो, आपको अगर पसंद आई है मेरी रिकमेंडेशन तो प्लीज़ मुझे कमेंट में बताना कि आपने कौन कौन से प्रोडक्ट लिए हैं और, और कौन से प्रोडक्ट के बारे में और जानना चाहते हो। तब तक मेरी और वीडियोज़ देख लो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तब तक bye, take care, thanks for watching.